हलदवानी में पुरानी पिंशन भाली को लेकर राज करमचारी सरकार के खिलाफ लाम बद्ध हो गए हैं सैक्लोगे संख्या में राजी करमचारीयों ने नेनिताल रोड़ पर एक परदर्शन डेली निकालते हुए राज सरकार के खिलाब जमकर परदर्शुन किया और पुरानी पेंशन बहाली की मांग की करमचारियों का कहना था कि जैसे कुछ राजयों की सरकारों ने पुरानी पेंशन बहाली की है ठीक उसी परकार से उत्राखंड में भी राज सरकार को करमचारियों की पुरानी पेंशन को बहाल करना चाहिए। उन्होंने कहा कि उत्राखन के अंदर करमचारियों का दमन किया जा रहा है। जिसको करमचारी किसी भी कीमत पर नहीं सहेंगे। और पुरानी पेंशन की मांग को लागू करवा कर रहेंगे। सब्सक्राइब करते हैं और यह नहीं चाहते हैं कि किसी के साथ है नियाय हो और इसी की पुर्जोर लड़ाई है चाहे हमें सरकार हिलारी बड़े चाहे हमें पुर्जोर मेहनत करनी पड़े हम इसके लिए संगर साय करेंगे और करते रहें पारी जो मुख्य मांग है वो पुरानी पैंसन बहाली की मांग है क्योंकि 2004 में केंदर सरकार ने और 2005 में राज्य सरकार ने पुरानी पैंसन बंद कर एक नई पैंसन स्कीम सुरू करी जिसमें नई पैंसन में जो करमचारी का पैसा है वो मार्केट में लगाये जाता है देखे तो साइध हमारा जो जमा हुआ पैसा है वो भी खतम हो जाएगा और पैंसन मिलना तो दूर हमारा जमा पूजी भी हमें नहीं बिल पाईगी इसलिए हमारी मांग है कि पूरों की भाती पुरानी पैंसन भाल की जाए जिससे कि हमारा बहुत सुरक्षी दो सकोए और इस्टेट सेट इस्टेट को पी सेलने के सवाistor है और को इससा मार्केट में लगाने जिनकी जो पुरानी पेंसन बन की गई है वो पूरु के बाद ही बहुत कर दिजाए बस क्या ना अपना रमेश सिंग नेगी